Nlc India limited apprenticeship का नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जिसमें केवल ITI के छात्र ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और ध्यान रखिएगा, इसमें जो नोटिफिकेशन जारी किया गया दो भाषा में यहाँ पर जारी किया गया, जिससे कि आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं। यदि बात करें ITI के किन छात्रों को ये अप्रेंटिसशिप का फॉर्म को अप्लाई करना है, तो जो छात्र इस ट्रेड से ITI के हैं, जैसे कि मैं आपको जूम करके यहाँ पर दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं। fitter ट्रेड के छात्र अप्लाई कर सकते हैं, टर्नर के अप्लाई कर सकते हैं, मैकेनिक मोटर व्हीकल के अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें 119 सीट खाली है। Electrician के छात्र अप्लाई कर सकते हैं, जिनके लिए 122 सीट खाली है। वायरमैन के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं, 104 सीट खाली है। मैकेनिक डीजल के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं, 20 सीट खाली है आपके लिए। और मैकेनिक ट्रैक्टर के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं, ये बहुत दिनों बाद ही आपकी Vacancy देखने को मिल रही है, जिसमें 10 सीट खाली है। और कारपेंटर के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें 10 सीट खाली है। Plumber के अंतर्गत यदि आप ITI किए तो भर सकते हैं, 10 सीट खाली है। और स्टेनोग्राफर और welder में भी देखने को मिल जाती है। स्टेनोग्राफर में भी सीट खाली है और welder में 110 सीट खाली है। और यहाँ पर Pasaa के छात्रों के लिए भी सीट खाली है 40। नीचे आप आएंगे साथियों तो टोटल आपको देखने को मिल जाता है 728 सीटों पर ये आपकी Vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यदि बात करें इसमें आपको कितने स्टिपेंड दिया जाएगा और यहाँ पर क्या इसकी योग्यता रखी गई, तो ध्यान रखिएगा इसमें आपकी जो योग्यता होनी चाहिए वो ITI कंप्लीट होना चाहिए और कोई भी अपेयरिंग नहीं होना चाहिए, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। और एनसीवीटी से आपका कंप्लीट है या डीजीईटी से कंप्लीट है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें यहाँ पर जो एससीवीटी से ITI के हैं छात्र, उनको मौका नहीं दिया जा रहा है। Pasaa ट्रेड से यदि आप कंप्लीट है या कोपा ट्रेड से कंप्लीट है तो आपके पास एनटीसी या पीएनटीसी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसमें जो आपको यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी 12 मंथ की ट्रेनिंग दी जाएगी और हर एक यहाँ पर ट्रेड में जो रखा गया, जैसे कि यहाँ पर welder तक 1 से 11 तक यहाँ पर जो आप ट्रेड देख सकते हैं, इसमें जो आपको पेमेंट दिया जाएगा दस हज़ार यहाँ पर उन्नीस रुपये रखा गया है पर मंथ आपको यहाँ पर ट्रेनिंग के दौरान पेमेंट दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर बात करें Pasaa छात्रों के लिए, जो छात्र Pasaa से ITI किए हैं उनको आठ हज़ार सात सौ छाछठ रुपये यहाँ पर देने की बात कही गई है, इसमें ध्यान रखिएगा। टोटल 728 यहाँ पर सीट खाली है। नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो इसके बारे में यहाँ पर non engineering graduate apprenticeship training के अंतर्गत भी इसमें आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है, जिसमें 173 सीट खाली है। तो जो छात्र यहाँ पर नॉन इंजीनियरिंग के अंतर्गत ग्रेजुएट है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं बीकॉम कंप्लीट है या बीकॉम कंप्यूटर साइंस से आपने कंप्लीट कर कर रखा है या बी बी ए कंप्लीट कर रखा है या बी एस सी कंप्लीट कर रखा है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यदि आप ग्रेजुएट हैं तो। इसके बाद साथियों आप जैसे यहाँ पर नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डेट देखने को मिल जाती है कि ये जो फॉर्म है कब से कब तक भरा जाएगा। तो ध्यान रखिएगा ये जो फॉर्म है आपका दो ग्यारह दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दो ग्यारह दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है दस बजे से और ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक शाम पाँच बजे तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो जो भी छात्र फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं आपके लिए सुनहरा मौका है, आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर नीचे आप आ जाएंगे तो इसमें आपका क्या-क्या सर्टिफिकेट लगने वाला है और क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट लगने वाला है, ये सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है। यदि आप ITI के छात्र हैं तो आपको सबसे पहले आपका ITI का सर्टिफिकेट लगेगा, इसके बाद ITI का मार्कशीट लगेगा, इसके बाद यहाँ पर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लगेगा, यदि है तो लगा दीजिएगा, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद कम्युनिटी आपका यहाँ पर जो एस सी एस टी या ओ बी सी या ई डब्ल्यू एस के जो छात्र हैं उनका यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र लगेगा। और यहाँ पर जो आपका रखा गया है साथियों ये आपका दसवीं का मार्कशीट रखा गया है और यहाँ पर आपका जो है ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर कुछ अदर ही लैंग्वेज में लिखा गया, आप इसको समझ सकते हैं। नीचे आप आ जाएंगे तो यहाँ पर जो छात्र इंजीनियरिंग से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, जो नॉन इंजीनियरिंग से ग्रेजुएट है तो उनके लिए यहाँ पर डिग्री सर्टिफिकेट और यहाँ पर H S C sorry marksheet मतलब दसवीं का मार्कशीट, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट और कम्युनिटी सर्टिफिकेट जो जाति प्रमाण पत्र होता है वो लगेगा। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा सेमेस्टर वाइज आपका मार्कशीट लगेगा जो छात्र ग्रेजुएट हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका आईडी कार्ड लगेगा, जैसे कि आधार कार्ड हो गया या आपका पैन कार्ड हो गया, ये आपका लगने वाला है। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो अदर जानकारी आपको देखने को मिल जाती है कि कितने उम्र के जो छात्र हैं इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो ये जो फॉर्म है आप चौदह से जो छात्र अट्ठाईस वर्ष के हैं वही लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अदर लोग फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ये आपके लिए काफ़ी कम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर इसकी डेट फॉर्म भरने की, तो जो छात्र फॉर्म को भरना चाहते हैं भर सकते हैं। सिलेक्शन जो इसमें आपका होगा ये आपका मेरिट बेस पे होने वाला है और इसमें किसी भी तरह का एग्जाम नहीं होगा और ना ही इसमें आपको कोई भी इसमें आपको फॉर्म फीस देना है, बिल्कुल फ्री है, आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैं जल्दी इस पे वीडियो बनाऊंगा कैसे आप मोबाइल के द्वारा अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी आपको अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी।